यूक्रेन का दावा मारियो पोल के अस्पिदाल में रूसी हमले में पचास लोगों की जिन्दा जलकर हुई मौत अमारिका की भारत को खुली धमकी कहा रूस से गटबंधन की भारत को चुका नहीं पड़ सकती है कीमत विश्व स्वास्त दिवस पर बोले पियम मोदी आज स्वास्त छेत्र से जुड़े लोगों के प्रती आभार व्यक्त करने का दिन सियम योगी का सक्त आदेश दस खरब डॉलर की अर्थ विवस्था के लिए योजना बद धंग से करेका महगाई की मार्जवारी फिर बड़े से इंची के दाम दो दशनलव पचास यानि की ठाई रुपे प्रती किलो हुई महगी गैस नमस्कार प्राइम टीवी मापका स्वागते मैं हूँ आपके साथ शुका मैर उतरा शुरुवात करते हैं उतर प्रदेश खबरों की भाजबा कार्याले में आए हुजेत कारिक्रम में पहुँचे सांसर डॉक्टर साक्षी महराज ने गोरकपुर मठ पर हमले की निंदा की उन्होंने कहा कि योगी जी सबसे बड़े सूबे के मुख्यमंत्री है और गोरकपुर का मठ उनका है बिना शडियंत्र के हथियार लेकर कोई वहाँ प्रवेश कर नहीं सकता बहुत ही दुर्गा गिपूर्ण घटना है योगी ही विश्व के सबसे बड़े सूबे के मुख्यमंत्री है और गोरकपुर का मठ उनका मठ है शान्हान तेहा बिना योजना के बिना किशी बड़े सिद्यंत्र के धार धार हत्यार लेकर के कोई व्यक्ति महाँ प्रवेश नहीं कर सकता मैं इनकी इसकी निंदा करता हूं परन्तु निंदा करने मात्र से इसका हल निकलने माला नहीं है कुछ असामाजिक चत्तों के या आस्तिन के सांपों के या अलगावादियों के इरादे नापाक है मोदी जी और योगी जी के सासन काल में जो सांत्र वस्था जो लोगतांत्र वस्था दुभाई चारा इस देश में काइम हुआ है उसमें विश घोलना चाहते हैं भारती जंता पार्टी के स्थाफना दिवस पर जनपत सीतापूर के सदर विधान सभा विधायक और उत्रप्रदेश राज्य के नगर विकास मंत्री राकेश राथोड गुरू ने प्राइम टीवी के माध्यम से भारती जंता पार्टी की विशेश्टाओं को लोगों के सामन रखा तो चलिए अब आपको सुनाते हैं दौरान यूपी के नगर विकास मंत्री राकेश राथ और गुरू ने और क्या कुछ कहा अब हमको पूरी परदेश की सेवा करनी है पूरे परदेश की जो हमको इस पज़ पे जो मिले है 25 करोड की जट्टा की सेवा करने का मौका मिला है और सब अपने लोगों से यही सहयोग करता है कि कुछ सहयोग और कुछ असिरवात ने हम आगे बढ़ते चले खबर अलीगर से है जहाँ अपराधियों और माफियाओं के साथ दबंगों द्वारा कब्जे की गई अवैद जमीन और संपत्यों को दोस्त किया जा रहा है सिकडी में प्रिशासन बीते 2 अप्रेल से जन्पद में लगतार अतिक्रमण को लेकर अभ्यान चिला रहा है इस अभ्यान में A.D.A. ने अपनी कई प्रॉपर्टी खाली भी कराई है A.D.A. के प्रॉपर्टी पर माफिया ने ट्रैक्टर एजनसी खोल दी है जिसे J.C.V की मदद से खाली कराया गया है A.D.A. ने अतिक्रमण अभ्यान चलाया है तसीरों में देख सकते हैं आप जिस तरह अवैद संपत्यों पर बुल्डोजर चला है और उन्हें जमी दोस कर दिया गया है आपको बता दे कि अवैद रूप से कब्जा की गई संपत्यों पर लगतार सरकार की नजर है और दवंगो द्वारा कब्जा की गई अवैद जमीन और संपत्यों को दोस्त किया जोरा है इसी कड़ी में प्रुशासन वीते 2 अप्रेल से जनपद में लगतार अतिक्रमण को लेकर अभ्यान चला रही है इस अभ्यान में A.D.A. ने अपनी कई प्रॉपर्टी खाली भी कराई है A.D.A. के प्रॉपर्टी पर माफिया ने ट्राक्टर एजेंसी खोल रखी थी जिसे जेसीवी के मदद से खाली कराया गया है भारती जंदा पार्टी के साफना दिवस के मौके पर जिला कारगार से नौ बंदियों को रिहा किया गया जानकारी देते हुए जेलर पी के सिंग ने बताया कि लखनव में डीजी जेल और जेल मंतरी सहेता अग्या अफसरों की मीटिंग भी हुई थी जिसमें नर्णे लिया गया था कि जेल में कुछ बंदी ऐसे हैं जिनकी सजा पूरी हो चुकी है और जुर्माना नहीं भर पा रहे थे और जुर्माने की सजा काट रहे थे ऐसे बंदियों को रिहाई के नर्देश प्राप्त हुए थे उसी क्रम में आदेशों का पालन करते हुए नौ बंदी रिहा किये गए जो बंदी जुर्वाना के वल्ले में अपने सजा बितीत कर रहे हैं और वो छूट नहीं पा रहे हैं ऐसे बंदीयों को जुर्वाना जमा करा कर आज जो है इनको रिहा करवा दिया जाए तो खुड ऐसे आल उपी की जेलों में 36 प्रिजनर थे जिसमें 9 प्रिजनर हमारे अलिगर जेल के हैं जिनका जुर्माना एक समाज से भी उद्दुक पती सिरी मनोज गया जो 37 गर कर रहने वाले हैं माने मंत्री की जरी एक कल मुक्खालय में ही पैसा दिया गया है जो यहां राज की कुछ में जमा कर दिया दिखाई है उक्त कैदियों को समाज सेवी और उद्द्योग पतियों के सहीयोग से जर्मानी की राशी जमा करने के बाद रहा किया गया है इस प्रक्रिया के तहत प्रदीश भर के कारगारों से कुल 136 कैदियों को एक साथ रिहा किया गया है जो कि अपना जुर्मानी की रकम जवा नहीं कर पा रहे थे इसमें मत्रजुला कारगार से रिहा हुए चार कैदि भी शामिल है बता दें कि भारती जिंता पार्टी के इस्थापन दिवस के उपलक्षमी और समाज सेवियों के सहयोग से इन्हें छोड़ा गया है रुपे आपका प्रस्थाजासन ने बीस जार रुपे जमा किया है तो इसको किस तरह से देखते हैं और क्या कहेंगे सरकार के लिए भारती जंता पार्टी के अस्थापना दिवस के उसर पर मानी मुख्य मंत्री योगी आदित नाथ जी तथा हमारे कारागार मंत्री मानी धरंबीर प्रजापा जी मत्री सुरियस डाही जी की प्रणा से बंदी जो कि जुरुमाने में रुध्य है उनको जुरुमाना जमा करके उनको ओलिया करा जा रहा है यह नेक काम 36 गर के प्रसित उद्योगपती यों समा से वी स्री मने मनोज कुमार गोएल जी द्वारा किया जा रहा है स्री मनोज कुमार गोएल यम के जी मेकिंग नान फारगुर फाउंडेशन चलाते हैं उनके सहयोग से प्रदेश की 49 कारागारों में कुल 135 निर्धन बंदियों को छोड़ा जा रहा है उन सभी बंदियों पर 8,75,270 रुपय जुर्माना की धनरास है आज वो जुर्माना सभी 135 बंदियों का जुर्माना उनके द्वारा जमा किया गया है और आज 4 बजे इस कारागार के 2 बंदियों को छोड़ा जाना है मत्रा जिर से कितने जोड़े हैं मत्रा जिर से 4 बंदियों खबर आगरा से है जोहाँ पास मलपुरा कजबे में जगड़े की सूचना पाकर चीता पुलिस को पहुँचना भारी पड़ गया वहीं दबंगों ने पुलिस को घे लिया और लाठी डंडे से हमला बोल दिया साथ ही फाइरिंग और पत्राओ भी किया गया हमले में पुलिस कर्मियों बुरी तरह लहू लुहान हो गए बता दे कि मामने में पाच नामजद और तीन अगयाs के खिलाब मुगदमा दर्ज किया गया है मामला कजवा मलपुरा का है तो पुलिस कर्मियों पर हमला करने का ये मामला आगरा से सामने आया है जोहाँ पे दबंगों ने पुलिस को ही घे लिया और जम कल लाटी डंडे बरसाए मलपुरा कजबे में जगड़े की सूचना परे जब पुलिस पहुची तो वहाँ दबंगों ने पुलिस पर ही हमला बोल दिया और लाटी डंडे से हमला करते हुए काफी लहु लुहान कर दिया पुलिस कर्मियों को फाइरिंग और पत्राओं भी किया गया हमले में बुलिस कर्मियों बुरी तरह घायल हुए है मामले में पांच नाम जिद और तीर अग्यात के खिलाफ मुकदमा दर्च किया गया है देखिए घटना करम ठाना मलपुरा का है और यहां कर रात एक महिला थाने पर आती है जो शिकायत करती है कि उसके साथ कुछ लोग मारपीट कर रहे हैं सोचना पर ततकर हमारे ठाना प्रवारी मौकर पर पहुशते हैं और महां पर दो लोग की अर्रेश्टिंग करते हैं फरुखबाद पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जो आप बारा घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद अपरेद मासूं को पुलिस में बरामत के लिया है जिसके बाद मां की आखों में एक लोते बेटे को पाने की खुशी दिखाई दी और परिजनों ने पुलिस को धन्यव फरुखबाद किया आरोपी रीमा देवी और उसके एक साथी को कमाल गंज के ग्राम चाचुपूर से सोजी टीम के द्वारा दबोचा गया है और उसके पास से आदित्य को भी बरामत किया गया है तो फरुखबाद से ये खबर सामने आई है जहां अपरित बच्चे को पुलिस ने जल्दी ही ढूंड निकाला जिन अपरादियों ने इस अपरात को अंजाम दिया था हूं उनके कबजे से बच्चे को पाया है साथी अपरादियों को भी पकड़ लिया है हिरासत में लिया तो पुलिस का सरहानी काम देखने को मिलाए फरुखबाद से जहाँ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है अपरत बच्चे को जल से जल्द ढूंडा गिया पुलिस दौरा और उसके परीजेनों से मिलाए गिया जिसके बाद मा की आखों में खुशी साफ देखने को मिली जब नहीं मिली तो हम कोजवाली आए हमें क्लूंग ले उसके आधार पर जो बच्चा है उसको हमने चाचुपुर गाओं जो कि कमाल गंज कंतर करते हैं वहां से अभी रिकवर किया है और जो अभी तक पूरी चीजे समझ में आई है और जो ये रिमा वर्मा है जो दिल्ली रहती है पिछले साथ दिन से यहां प खरीद पर अंदर ये काम करती है पहले साथ दिन से यहां पर आकर एक प्लानिंग के तहर कि किस तरीके से बच्चे को यहां से पांचाल गांट लेके जाना है और वहां से फिर इसको जो यह चाचुपुर में जहां से बच्चा बरामद हुआ है उनके हैंड़ोर करना है उस पलधाना छेतर में दुकान बंद करके घर जाते समय एक सुनार से बाइक सवार तीन बदमाशों ने लूट की घटना को अंजाम दिया बदमाशों ने सुनार से 25 ग्राम सोना और 3100 रुपे लूट एक मौके से फरार हो गए वहीं लूट के बाद बाइक से भागते अश्यों की ग्रफतारी के लिए पलिस ने तीन टीम में कठित की हैं जब वो मानपूर शेतर से जा रहे था पाजोता ग्राम के रहने वाले हैं मानपूर शेतर से जा रहे थे तो उनके पास एक लाल रन का शोल्डर बैग था जो तीन अग्यात बाइक सवार यूकों ने उनसे चीन लिया इस संबंद में मुकदमा दर्चकर कारवाई की जा रही है थाना टपल अंतर के तीन टीम में बना दी गए है जिसमें सर्विलाइश जल से घटना खुर्ला सकर कारवाई की जाएगे माजपुर में मैं दुकान करता हूं जी किस चीजी संद्वर दुकान जी यही सोने चांदी की चोटी सी दुकान है तो मैं अपने दुकान बढ़ाके इसी रस्ते से जा रहा था तो पीन बंदे अपाची पे और मुझे रूक लिए रस्ते में और सामान वावान मोवाई के बाद कहां गए आप इसके बाद भी मैं इधर उधर देखा इस कोई मिला नहीं आदमी थोड़ी देद दस मिनट के बाद इधर से आदमी आ रहे हैं यहां गहां होगा है इधर से मैंने उनका फोन लिया फिर अपने घर फोन किया बहराईच पुलिस ने संसनी खेज दो हे हर सकरते हुए दो शातिर हत्यारे दोस्तों को ग्रफतार किया है अपर पुलिस सदीक शक ग्रामेर अशोक सिंग ने बताया कि महिला के साथ यूबक का अवैद संबंद चल रहा था जिस पर महिला यूबक से शादी करने का दबाव बना रही थी इससे पहले इसको लेकर पहले पांट अब कराने के बाद हम लोगों ने सर्विलांस टीम जो की पुलिस दिश्चा वद्रे के नर्देश पे गटना का नावरं करने के लिए लगाई गई थी थी ठानारुपेडिया और सर्विलांस टीम और हम सभी लोगों ने प्रयास करके इसमें दोनों नामिक अजिक् कोलकाता नाइट राइडर्स ने रोमांचिक मैच में मुंबाई इंडियन्स को पांच विकेट सहरा दिया इस मुकाबले में कोलकाता के लिए पैंट कमिन्स ने महज 15 गेंदों में 56 रनों की नवाद पारी खेली कमिन्स ने हाथ से फिसल रहे माच को केके आर की जोली में डाल दिया केके आर की जीत के बाद कप्तान ट्रेयस अयर ने बाट कमिन्स की तरफ तारीफ की और साथी इस मुकाबले में मुंबाई ने पहले बाटिंग करते हुए 200 ओवरों में 161 रन बनाए इसके जवाब में के कियार के लिए कमिन्स ने 15 गेंदों का सामना करते हुए 6 चके और 4 चौके की मदद से 90 चपन रन बनाए जबकि वैंकटेश अयर ने 90 पुचास रन बनाए वैंकटेश ने इस जपारी में 6 चौके और 1 चौका भी लगाया कि उत्तरप्रदेशी खबरों में फिलहाल इतना ही देश-दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार